इस वीडियो में आपको Class 12th History Subject का Complete Solution देखने को मिलेगा यदि आपको और भी Subject की वीडियो देखनी है तो मेरी YouTube Channel MS Education TV के उपर जाके देख सकते हैं यदि आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इस कोने में वेबसाइट का नाम दिखरा होगा इस वेबसाइट से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं सबसे पहले Instructions यानि की निर्देश इसमें First Point है All Questions are compulsory जितने भी क्यूशन दिये गए हैं सभी आपको करने जरूरी है Next Point Question 1 से लेकर 10 तक आपके 1-1 नमर के Question है Next Point Question 11 से लेकर 15 तक आपके 3-3 नमर के Question है Next Point Question 16 ये आपका Source Based Question है 4 नमर का Next Question जो 17 है आपका ये 6 नमर का Question है Next Point Question 18 ये मांची तरह अधारित Question ये 5 नमर का है First Question हड़पय सब बेता की खोज किसने की थी Question 2 मोरिये सामराजे के संस्तापक कौन थे चंदरगुपत मोरिये B option इसका राइट है Question 3 महाबारत की रचना किसने की थी मैर्सी व्यद्व्यास ने A option इसका राइट होगा आपको कमेंट सेक्शन में बताना है रामायन की रचना किसने की है तो इसका अंसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे Question 4 निमलिखित में से कौन The Story of Indian Archaeology पुस्तक के लेखक थे तो ये कौन थे ये थे S.N. Rao इसका राइट अंसर हो जाएगा अपना option C Question 5 If निमलिखित में से कौन सा भारत का स्वसे पुराणा स्टूप है जिसका निर्मान मोरिये राजा असोक के द्वारा करवाये गया था साची स्टूप C जो अप्शन है इसका राइट होगा Question 6 और 7 ये आपका जो है blank question है Feeling the blanks Question 6 है दरम सास्तर के नुसार विवा है 10 पर कार के होते है तो 8 पर कार के होते है इसका राइट आंसर होगा Question 7 सिको के अधियन को 10 कहा जाता है मुद्रा सास्तर Question 8 और Question 9 ये आपके one word के question है मोहन जोदडो का साब्दिक रथ क्या है इसका रथ है मृत को का टिला Question 9 इन असोक के अधिकान सभी ले कौन सी लीपियों में लिखे गए है तो ये लिखे गए है ब्राहमी लीपी और खरोष्टी लीपी अगर आप अकेला जो है ब्राहमी लीपी लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं अधरवाई दोनों जरूर लिखे Question 10 आपका जो है अभीकतन कारण आधारित Question है इसमें अभीकतन है कि सिंदुगाटी सभबेता को हडपा संस्कृती भी का जाता है तो पहली statement बिल्गल ट्रिव है कारण क्या है कि सभबेता का सबसे पहला खोजागा अस्तल हडपा था इसलिए इसमें को जो हडपा संस्कृती भी का जाता है तो दोनों statement सहीं और जो नीचे वाले statement कारण है ये उसकी उपर वाले की correct explanation भी है तो इसका अंसर हो जाएगा अभीकतन A और कारण R दोनों सहीं है और कारण R अभीकतन A की सहीं व्याख्या है Question 11 ये इसके विनास के कोई दो कारण लिखे बाड, महामारी और जल्वायो प्रिवर्तन ये इसके विनास के कारण थे Question 12 स्तूप क्यों बनाए जाते थे चर्चा कीजिए इसका उतर है स्तूप बोध धरम से जुड़ा एक समारक है स्तूप को बोध धरमाव लंबी एक पवितर स्थान मानते हैं जिन स्थानों पर बोधिस्तों एवं बुध से जुड़े कुछ अवसेश जैसे उनकी अस्थियां या उनके द्वारा प्रियुक सामान गाड़ दिये गए थे इन तिलों को स्तूप कहते थे स्तूप बनाने की परंप्रा बुध से पहले की रही होगी लेकिन वह बोध धरम से जुड़े गई क्योशन थार्टिन जाती पर था कि कोई दो या तीन यानकी तीन दो स्या बुराई लिखे यानकी इसके जो है कौन से कारण थे क्या क्या बुराईया थी तो देखे पहला है कि जाती पर्था समाज को कई इसों में वाजित कर देती है दूसरा इससे देश की राष्ट्रिये एकता एवम अखंडता को हानी पहुंशती है नेक्स्ट है इससे छुट जो है छोवा छुट की पर्था का जो परसार होता है आपने देखी है अगर सती पर्था सुनी होगी सती पर्था सती पर्था का अंत किस ने किया इसका अंसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे नि सती पर्था को बंद किस ने किया इसका परसला नियानि किस को खतम किस ने किया जरूर इस कानसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्षिन में बताएंगे Q14 महायान और हीनियान में तीन अंतर बताएं तो पहला है महायान संपरदाय के गरंथ संस्क्रित बासा में है जबकि हीनियान संपरदाय के गरंथ पाली बासा में है Second point. महायान संपरदाय में मूर्ति पूजा आरम हो गई जबकि हीनियान संपरदाय में गोतम बुद को आदर्स और पवितरता का पृतिक पुरुष माना गया program Next point. महायान बोध धरम का नुत्तन संपरदाय है जबकि हीनियान बहुत दरम का प्राचीन जो है संपरदाय है ये नुतन संपरदाय है और वो प्राचीन है क्यूशन 15 महाबारत के महतव पर परकाश डालिए इसका अनसर है बारतिय संस्कृती तथा हिंदु दरम के विकास का लेखा जोखा है पहला पॉइंट इसका सेगंड पॉइंट है यह एक बहु आया मी गरंथ है नेक्स्ट पॉइंट समाज के सभी एंगजे से राजनीती दरम दर्सन और आदर्स की जलक मिलती है नेक्स्ट इसमें यूद वस्यांती सद्गून वे दुर्गून की जह वैख्या की गई है नेक्स्ट बारतिय इतियास का मैतपुन स्त्रोत है रुपक कता है संभवता है कालपनिक है क्योशन 16 यह आपका के स्टेड़ी आदारित क्योशन है पाटली पुतर का इतियास नेकिया और इसका नाम बदल दिया जब चीनी आतरी स्वेन तसांग सातवी सदी में यहां आये तो इसे यह नगर खंडर में बदला मिला अब इसे रिलेड़ेट पहला क्योशन है मगद की पर्थम राजदानी कौन सी थी तो पर्थम राजदानी क्या थी राजगा है तो इसका राजगा है राजगा है, सैगेंड क्यूशन पाटली पुत्र को मगद की राजदारनी कब मनाये गया, पांचवी सदी में, इसका राइट आंसर क्या जाएगा, पांचवी सदी में थाइड क्यूशन, किस चीनी यातरी ने साथवी सदी में भारत की यातरा की ये की थी, स्वेंग तसांग ने इसका राइट आंसर हो जाएगा, स्वेंग तसांग लाज्ट क्यूशन है, क्यूशन नमर फॉर पाटली पुत्र का विकास, किस नाम के गाउं से हुआ, तो यहां पे आप देख सकते हैं पाटली गराम, उपर तो पाटली गराम, इसका राइट आंसर होगा क्यूशन 17 हडपय सब्वेता के सहरी केंद्रों की अनुठी विशेस्ताओं का वर्णन करें तो इसका उतर है, हडपय सब्वेता जिसे सिंदु गाटी सब्वेता के नाम से भी जाना जाता है, का उत्बव लगबग 3300 से लेकर 1300 इसा पूरो हुआ था इसके सहरी केंद्रों की कई अनुठी विशेस्ताओं थी जो इसे अपने समय की अन्य सब्वेताओं से अलग करती थी यहां कुछ परमुख विशेस्ताओं का वर्णन किया गया है यानि कि कौन-कौन सी विशेस्ताओं थी सबसे पहली अगर हम बात करें नगर नियोजन हडपा सब्वेता में सहरों का योजना बद डंग से निर्मान किया गया था सहरों को, सहरों की सड़कों को ग्रीड परनाली इसमें बसाय गया था जिसमें चोड़ी मुखे सड़के थी और उन से जुड़ी संकरी गलिया होती थी यह नियोजन विश्ता आथ भी सहरी योजना की तरह थी नेक्स्ट पॉइंट है जल निकासी परनाली हडपा सब बेता कि जल निकासी परनाली अत्यंत उन्नत थी परते गर के साथ एक नीजी संनान घर और पानी निकालने के लिए एक नाली होती थी जो मुखे जल निकासी नालीों से जुड़ी होती थी यह नालिया इटों से बनी होती थी और बहुत ही सूवय विश्ती तरीके से बनाई जाती थी नेक्स्ट पॉइंट है किले बंदी और सुरक्षया हडप्पा के सहरों में प्राय एक किला होता था जिसे एक उचे प्लेट फोरम पर बनाये जाता था किले में सारवजनिक भवन, गोदाम और कभी-कभी सनान ग्रिया भी होते थे इससे सहरी केंद्रों की सुरक्षया और परशासनिक कारियों का संचालन सूर निश्चित होता था नेक्स्ट पॉइंट है बवन, निर्मान और वास्तुकला हडप्पा के लोग पकी हुई इटों का परियोग करके अपने घर बनाते थे गरों में कई कमरे अंगन और कभी कुए भी होते थे गरों की छते सपाट होती थी और अक्सरवे एक दूसरे से जुड़े होते थे नेक्स्ट पॉइंट सारवजनिक सनान ग्रे है मोहन जोदरों में मिला महान सनानागार एक परमुखुदारण है यह एक बड़ा आयता कार डाचा था जिसमें एक गैरा सनान कुंड था इसके चारों और गलियारों और कमरे थे जो सारवजनिक सनान के लिए उप्योग होते थे नेक्स्ट पॉइंट है बंडारन और गोदाम अनाज और अन्य वस्तों के संग्रहन के लिए बड़े गोदाम बनाए गए थे मोहन जोदरो और अरपा दोनों के दोनों में अनाज रखने के लिए विशाल गोदाम पाए गए हैं जो यह जर्स दस आते हैं कि वहाँ के लोग कर्शी उत्पादों को संग्रहित करने की जो इच्छा जो अच्छी व्यवस्ता रखते थे नेक्स्ट पॉइंट है व्यापार और वानिज्य हडपा सब बेता के लोग व्यापार के लिए भी परसित थे उनके दवारा उप्योग की गई माप और तोल की इकाई बहुत स्टिक थी सब बेता के विबिन सतलों पर मिले मोहरे और मोहरे मोहरे और मोहरे व्यापारीक गतिवी दियों का जो परमान देती है नेक्स्ट पॉइंट देखें आपे नेक्स्ट पॉइंट है कला और सिल्प हडपा के लोग सिल्प कला में भी निपून थी वहाँ से मिले टेरा कोटा पत्थर और दातों की मूर्तिया बर्तन गहरे और अन्य सिल्प कृतिया उनकी उत्कृिष्ट कला को दर्साते है लास्ट में देखें आप इन सभी विशेस्ताओं के करण हडपा सब देता अपने समय की सबसे उन्नत और संक्ठित सहरी वेवस्ताओं में से मानी जाती है अब हडपा की कोज आपको पता होगा कब हुई थी और किसने की थी आपने उपर डिसकस कर लिया आपको बताना है ये कौन सी जगह पे है हडपा जो जगह मिली है मिली थी ये कौन सी जगह पे है तो जरूर इसका अंसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं जगह का नाम किसन 18 देखी दिये गए बारत के रेखा मानचितर पर निमन लिखित को दर्सा है तो यहाँ पे देखिए मानचितर के अंदर जो लोकेशन इनको दिखानी है यहाँ पे मैंने यह ले नहीं रखा क्योंकि मानचितर की जो है वीडियो प्रवाइड करवाऊँगा उसमें कौन-कौन सी जो इंपोर्टेंट चीजे हैं वो हम डिसकस करेंगे यहाँ तक वीडियो अपनी कम्प्लीट होचकी है यह वीडियो ची लगी तो उसको लाइक करें अपने दोस्तों जरूर शेयर करें और भी वीडियो देखनी है तो में यूट्यूब चैनल MS Education TV के उपर जाके देख सकते हैं यदि आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इस कोर्णे में वेबसाइट का नाम दिख रहा होगा इस वेबसाइट से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पर फोलो करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के description में आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप मुझे diet follow कर सकते हैं Thanks for watching